सर्दियों में आप भी ऑरेंजेस खाते होंगे, चाहे आप कीनू खाते होंगे, चाहे आप माल्टा खाते होंगे। क्या आपको पता है कि ये ऑरेंजेस जितना आपके हेल्थ के लिए बेनिफिशियल है उतना ही आपके स्किन के लिए, क्योंकि ये सोर्स ऑफ विटामिन है। हमारी बॉडी की इम्यूनिटी को तो बूस्ट करता ही करता है, साथ ही साथ हमारे स्किन को ग्लोई, शाइनी और हमारे स्किन से डार्क स्पॉट्स को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इन्हीं विटामिन सी से भरपूर आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों Orange Facial. ये Orange Facial दोस्तों आपकी स्किन से डार्क स्पॉट्स को दूर करेगा, पिगमेंटेशन का इशू है, आपकी स्किन दिन प्रतिदिन डल होती जा रही है और एक बार में ही आपकी स्किन को ब्राइटन अप करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ये विटामिन सी फेशियल दोस्तों आपके स्किन में जो भी डलनेस है उसको दूर करने में हेल्प करता है, आपकी स्किन को यंग और रेडियंस बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो देख लेते हैं दोस्तों इस विटामिन सी फेशियल या आप Orange Facial को आपको बनाना किस तरीके से है।
तो इसके लिए हमें सबसे पहले एक ऑरेंज लेना है दोस्तों और इसको हम बीच से कट कर लेंगे। तो बीच से कट करने के बाद हमें चाहिए इस ऑरेंज का जूस। तो पहले मैं इसके सीड्स को अलग कर लूँगी और इस ऑरेंज के जूस को हम एक बाउल में कलेक्ट कर लेंगे। एक ऑरेंज बहुत है स्किन के लिए। ऑरेंज हमारे स्किन की डलनेस को दूर करता है, पिगमेंटेशन को दूर करता है, हमारे स्किन को ब्राइटन अप करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। हमारे स्किन से जितने भी डार्क स्पॉट्स हैं, डलनेस है, उसको दूर भगाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो इस तरीके से ऑरेंज के जूस को निकाल के आप अलग रख लीजिए। तो ये एक बाउल में मैंने अलग रख लिया है। अब हमें बनाना है यहाँ पे सबसे पहला स्टेप क्लिनजर। उसके लिए हमने एक चम्मच ऑरेंज जूस और एक चम्मच हमें यहाँ पे चाहिए कच्चा दूध। कच्चा दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारे स्किन से दाग धब्बों को दूर भगाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो दोनों का एक एक चम्मच आपको ले लेना है और अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई करना है। ये अप्लाई करने से क्या होगा कि जितनी भी आपके फेस की गंदगी है, उसमें डस्ट है, धूल मिट्टी, वो सारी दूर भाग जाएगी। तो बस आपको इस तरीके से फिंगर पे लेना है और अच्छे से अपने फेस पे मसाज करनी है। ज़्यादा से ज़्यादा सिक्सटी सेकेंड्स और दो मिनट आप मसाज कर सकते हैं। तो ये जो क्लिनज़र है दोस्तों, ये आपके फेस से डार्कनेस को दूर करेगा, डलनेस को दूर करेगा। दूध आपको पता है लैक्टिक एसिड से भरपूर होता है, चेहरे को बेदाग बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो मसाज करने के बाद आप किसी भी कॉटन के कपड़े से अपने फेस को क्लीन कर लीजिए, वाइप कर लीजिए या अपने फेस को वॉश कर लीजिए। तो जितनी भी गंदगी है वो पहले राउंड में सारी बाहर आ जाएगी, क्योंकि गंदे चेहरे पे अगर आप फेशियल करेंगे तो आपके चेहरे में और सारी परेशानियां भी पैदा हो जाएंगी, जैसे पिंपल्स हो जाएंगे, पिगमेंटेशन हो जाएगा, डार्क स्पॉट्स हो जाएंगे। तो पहला स्टेप डन होने के बाद तो हमने बनाना है यहाँ पे स्क्रब। तो एक से दो चम्मच मैं यहाँ पे ले रही हूँ ऑरेंज जूस। उसमें ऐड करेंगे हम एक चम्मच के करीबन chawal ka atta. chawal ka atta एक क्लिनज़र होता है, ये हमारे चेहरे को बेदाग बनाने में हेल्प करता है। साथ ही साथ जो चावल का आटा होता है वो चेहरे को निखारने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो ये हमारा स्क्रब बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब आपको लेना है इस तरीके से जो छिलका हमने यूज़ करा था वो हम यहाँ पे ले लेंगे।
तो बिना छिलके के भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं है, बट छिलके यूज़ करने से क्या होगा, हमारा जो चेहरा है वो काफ़ी अच्छे से स्क्रब इससे होगा। तो पूरी तरीके से इसे फेस पे अप्लाई कर लेंगे और कम से कम दोस्तों पाँच मिनट आपको अच्छे से अपने फेस पे स्क्रब करना है। ये आपके स्किन के जो पोर्स है उसको क्लीन करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो पहले मैंने इससे क्लीन करा, तो उसके बाद मैंने अपने फिंगर की हेल्प से अच्छे से मसाज करी है। नोज़ एरिया पे जहाँ पे मुझे ब्लैक हेड वाइट हेड का इशू होता है वहाँ पे आप अच्छे से मसाज करेंगे। ये आपके पोर्स को क्लीन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, साथ ही साथ आपकी स्किन से जितनी भी डलनेस है उसको बाहर भगाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। तो जब भी हम फेशियल करते हैं तो स्क्रब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल करता है पूरे फेशियल में। तो अच्छे से जब आप पाँच मिनट मसाज कर लें उसके बाद आपको क्या करना है, अपने फेस को क्लीन कर लेना है। आप चाहे वॉश कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं फेस में कितना अच्छा निखार आया है। तो सेकंड स्टेप भी मेरा यहाँ पे डन हो चुका है दोस्तों। और एक चीज़ और, इसके बाद चाहें तो आप स्टीम भी ले सकते हैं, उससे और अच्छा निखार आपके फेस में आएगा। थर्ड स्टेप है, उसके लिए एक चम्मच मैंने यहाँ पे ऑरेंज जूस लिया है, दो विटामिन ई की कैप्सूल ली है। विटामिन ई आपको पता है स्किन की जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है उसको दूर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। उसके बाद आपको लेना है यहाँ पे aloe vera gel. तो एक चम्मच आप aloe vera gel ले लीजिए और थोड़ा सा मतलब ऑरेंज जूस आधा कर लीजिए, नहीं तो ये बहुत ही लिक्विड ही बन जाएगा इस तरीके से। तो ये मेरा काफ़ी ज़्यादा लिक्विड ही हो गया क्योंकि मैंने इसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ऑरेंज जूस डाला है। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देन इसके बाद हमें ऐड करनी है दोस्तों इसके अंदर मलाई। मलाई मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ क्योंकि जो विटामिन सी होता है, ऑरेंज होता है, वो हमारी स्किन को ड्राई कर लेता है और मैं इसे विंटर्स में यूज़ कर रही हूँ, तो विंटर्स में मेरी स्किन और ज़्यादा ड्राई हो जाएगी। तो इसमें आपको एकदम थिक वाली मलाई ऐड करनी है। आपकी स्किन अगर ऑयली है तब तो आप इसे स्किप कर सकते हो, अगर ड्राई है तो आप इसे ऐड कर सकते हो। तो बस आपको इसी से अपने फेस में अच्छे से मसाज देनी है कम से दस से पंद्रह मिनट के लिए। ये बहुत अच्छी क्रीम आपके लिए रेडी हो चुकी है आपके फेस के लिए, आपके फेस को शाइनी बनाने के लिए, आपके फेस को ग्लोई बनाने के लिए। एलोवेरा आपको पता है स्किन को नेचुरल मॉइस्चराइज करता है, स्किन से जितने भी फाइन लाइंस है रिंकल्स को दूर करने में हेल्प करता है, पिगमेंटेशन को दूर करता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है। तो मसाज करने के बाद अब मैं इसे क्लीन कर लूँगी, वाइप कर लूँगी। तो थर्ड स्टेप भी हमारा डन हो चुका है और आप यकीन मानिए इतना अच्छा ग्लो आपके चेहरे पे आएगा ना इस फेशियल से। भले पहले राउंड में ना आए, अगले एक या दो दिन बाद आपको ज़रूर ग्लो इससे नज़र आएगा। अब हम इसका लास्ट स्टेप बनाएंगे, वो बनाएंगे हम इसका फेस पैक। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक से दो चम्मच के करीबन ऑरेंज जूस।
उसमें हमें ऐड करना है दोस्तों कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर बहुत अच्छा होता है स्किन की टाइटनिंग के लिए, स्किन से रिंकल्स को भगाने के लिए, स्किन में ग्लो लेके आने के लिए। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है दोस्तों तो इसकी जगह में आप यूज़ करेंगे मुल्तानी मिट्टी। बस दोनों को आपको अच्छे से मिक्स करना है, कुछ और इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड नहीं करना है। तो अच्छे से हम इसे फेंट लेंगे क्योंकि कॉर्न स्टार्च क्या होता है वो नीचे बैठ जाता है। तो अच्छे से पहले मैं इसे मिक्स कर लूँगी। तो ये मुझे थोड़ा सा रनी लग रहा है तो इसमें मैं थोड़ा सा कॉर्न स्टार्च और ऐड करूँगी। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारा एक फेस पैक बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप इसे नॉर्मली भी अपने फेस पे लगा सकते हैं। ये जितनी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर करी हैं वो आप नॉर्मली सेपरेट भी अपने फेस पे कर सकते हैं, बट अगर आप इन सारी चीज़ों को एक साथ करेंगे तो इसके जो रिज़ल्ट हैं वो काफ़ी ज़्यादा कमाल के निकलेंगे। तो ये देखिए मैंने ये फेस पैक रेडी कर लिया, ये एकदम नीचे बैठ जाता है तो इसको मतलब जब तक हमने यूज़ नहीं करा तब तक मैं इसे चलाते रहूँगी। तो अब मैंने इसे पूरे अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लिया है और अच्छे से अप्लाई करने के बाद दोस्तों आपको इसे ड्राई होने के लिए छोड़ देना है 10 से 15 मिनट के लिए। तो 10 से 15 मिनट के लिए मैंने ड्राई होने के लिए छोड़ दिया। आप जब भी कोई भी फेस पैक अपने चेहरे पे लगाएं दोस्तों तो पूरा ड्राई कभी ना करें, मतलब इतना ड्राई करें कि वो थोड़ा-थोड़ा आपके फेस पे गीला रहे। इससे क्या होता है कि अगर आप इसे पूरा ड्राई करते हैं कोई भी फेस पैक, तो जितना आपके फेस का ऑयल होता है, चाहे आपकी ऑयली स्किन ही क्यों ना हो, वो सारा ऑयल जो होता है वो फेस पैक एब्जॉर्ब कर लेता है और आपकी स्किन और सुपर ड्राई हो जाती है। तो ऐसा ना करें। तो आप देख सकते हैं चेहरे पे कितना अच्छा निखार आया है दोस्तों, और ये निखार आपके चेहरे पे भी आएगा, मैं गारंटी के साथ दे रही हूँ। आज नहीं तो नेक्स्ट डे आएगा और बहुत अच्छी शाइन आपके चेहरे पे, बहुत अच्छा ग्लो आपके चेहरे पे आएगा, जैसे मानो आपने कोई पार्लर से फेशियल कराया हो। इस फेशियल को दोस्तों आप हफ्ते में एक बार कर सकते हैं। आपकी पिगमेंटेशन का इशू दूर होगा, डार्क स्पॉट का इशू दूर होगा। अगर स्किन में डलनेस है, स्किन का जो कॉम्प्लेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क है, उसको लाइट करने में ये वाला फेशियल बेस्ट फेशियल है।